Welcome back to my channel viewers. इस वीडियो में आज हम लोग पेडागॉजी के सवाल करेंगे। जिस किसी ने भी CTET में लैंग्वेज उर्दू चूज़ की है, चाहे वो लैंग्वेज वन चूज़ की हो या सेकंड चूज़ की हो, ये सभी के लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला यहाँ पे जो सवाल है वो है, वो सरगर्मी कौन सी है जिसमें बच्चा पढ़ने की दिलचस्पी को ना छोड़े? पहला ऑप्शन दिया है अपने पेपर प्लान में तब्दीली लाना और दोबारा टेस्ट लेना, उनके तजुर्बात जिसको उन्होंने खुद करके सीखा है दूसरों से बताएं। सेकंड है दो ग्रुपों को बनाया गया और ये देखा गया उन्होंने ज़िंदगी में क्या तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं। थर्ड है प्रिंसिपल की इजाज़त से उर्दू ज़बान की पीरियड के दौरान दिखाया जाए। यहाँ फोर्थ ऑप्शन दिया है दो मकबूल गाने गाए जाएं और उसमें उनका फ़न और आर्ट देखा जाए जब वालिदैन और उस्ताद मिले। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो बिल्कुल सही है, जो उन्होंने खुद करके तजुर्बात हासिल किए हैं उनको अहमियत देनी चाहिए। यहाँ पे जो ऑप्शन वन दिया है वो करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, ज़बान की तहसील। तहसील हिंदी में अगर समझे तो तहसील को प्राप्त समझ लीजिए, प्राप्त करना। तो ज़बान की तहसील पहला है ग्रामर को समझने के साथ साथ नए अल्फाज को याद करना और उनका तजज़िया शामिल है। सेकंड है इंसान के दिमाग की ज़ाती सलाहियत की वजह से कौमी और दूसरी ज़बानों को समझने का अमल। तीसरा है ये एक तकनीक है जो बच्चों के लिए कौमी ज़बान सीखने का माहौल पैदा करती है। फोर्थ है ज़रूरी अल्फाज के ज़ख़ीरे का इस्तेमाल और उनको याद करना शामिल है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन दिया है वो सही है, ज़बान की तहसील, ग्रामर को समझने के साथ साथ नए अल्फाज को याद करना और उनका तजज़िया शामिल है। तजज़िया मतलब होता है जायज़ा लेना, यानी कि जब आप कोई ज़बान सीख रहे होते हैं तो आप उसकी जो ग्रामर है उसको अच्छे से आपको समझना पड़ता है, साथ में उसका इस्तेमाल करिए, मौका देना चाहिए ताकि बच्चे अच्छे से उस ज़बान को बोलें, उसकी प्रैक्टिस कर सकें। तो इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो सही है, नए अल्फाज को याद करना और उनका तजज़िया शामिल करना, ग्रामर को भी समझना। तो यहाँ पे इसलिए ऑप्शन वन यहाँ पे करेक्ट है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, वो है इब्तदाई सतह पर पढ़ने की जांच को मुअस्सर कैसे बनाया जा सकता है। पहला है यहाँ पे इब्तदाई सतह है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे प्राइमरी की बात की जा रही है। यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है वो है कहानी, मवाद और मवाद और वाक़यात, किरदारों पर मबनी तहरीरी इम्तिहान। सेकंड है ज़बानी इंटरव्यू लेना, लिया जाए, इंडिया जाए, जिससे ये मालूम हो कि उन्होंने कितना पढ़ा। या फिर थर्ड है, एक छोटे प्रोजेक्ट में एक किताब मतन का तबसरा पचास अल्फाज में लिखवाना। या फिर फोर्थ ऑप्शन दिया है, अल्फाज मानी और तासुरात की बुनियाद पर क्विज़ में बोलना। तो यहाँ पे ऑप्शन वन करेक्ट है क्योंकि यहाँ पे इब्तदाई सतह की बात की जा रही है। तो कहानी, मवाद और वाक़यात और किरदार पर मबनी तहरीरी इम्तिहान करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन वन। क्वेश्चन नंबर फोर है, निसाब को बनाते वक्त किस तसलसल को बरकरार रखना होता है? किस तसलसल को बरकरार रखना होता है? निसाब यानी कि इंग्लिश में कहें तो इसे सिलेबस, सिलेबस को बनाते वक्त किस तसलसल को बरकरार रखना होता है? पहला है मतन का इंतखाब, आमोजिश के तजुर्बा, जांच की ज़रूरत, बनाने के मकसद और जांच। या फिर सेकंड है तज-, तजज़िया की ज़रूरत, बनाने के मकसद, मतन का इंतखाब, आमोजिश के तजुर्बात और जांच। या फिर थर्ड है बनाने के मकसद, जांच की ज़रूरत, जांच, मतन का इंतखाब, या फिर या फिर एंड में आएगा आमोजिश के तजुर्बात। फोर्थ है बनाने के मकसद, जांच की ज़रूरत, मतन का इंतखाब, आमोजिश के तजुर्बात, आमोजिश यानी कि लर्नर्स के तजुर्बात, एंड में जांच। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। निसाब को बनाते वक्त सबसे पहले उसके मकासद को ध्यान रखना होता है, जांच की ज़रूरत, फिर मतन का इंतखाब, आमोजिश के तजुर्बात यानी कि स्टूडेंट लर्नर्स के तजुर्बात, और एंड में जांच होती है। इसलिए आप जो ऑप्शन फोर्थ है वो करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, तालिब इल्मों के लिए मीडिया या मुतबादिल तजुर्बा फ्राहम करता है, यानी कि जो स्टूडेंट होते हैं उनके लिए जो मीडिया होता है वो क्या फ्राहम करता है? मीडिया या मुतबादिल तजुर्बा फ्राहम करता है। पहला है गैर मुजर्रद अल्फाज, केस स्टडी। सेकंड है बोर्ड पर फिल्म के टुकड़े लगाना, या फिर थर्ड है फील्ड ट्रिप और मुशाहिदे। फील्ड ट्रिप तो बिल्कुल नहीं, यहाँ सेकंड भी नहीं है। फोर्थ दिया है असली अशिया और नमूने। असली अशिया यानी कि असली चीज़ें और नमूने, नमूने तो हम लोग क्लासरूम में विदाउट मीडिया भी दिखा सकते हैं, इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन वन दिया है वो बिल्कुल सही दिया है, गैर मुजर्रद अल्फाज और केस स्टडी, ऑप्शन वन यहाँ करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर के मुतालिक हिदायत CTET में सिमुलेशन मोड। पहला है ऑप्शन कुछ मालूमात हासिल करना और सवालों के ज़रिए फीडबैक देना, यानी कि यहाँ पे ये पूछा गया है जो सिमुलेशन मोड है वो क्या है कंप्यूटर के मुतालिक। सेकंड ऑप्शन दिया है दोहराने के अमल के साथ मशकू का एक सिलसिला।
ख़ता के तरीके के ज़रिए मसाइल को हल करना, या फिर फोर्थ ऑप्शन दिया है असली ज़िंदगी के गैर मामूली तजुर्बात। सिमुलेशन मोड का मतलब होता है कुछ मालूमात हासिल करना और सवालों के ज़रिए, यानी कि जो आपने हासिल की है नॉलेज उसके फीडबैक देना। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन दिया है वो सही दिया है, ऑप्शन वन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, तबादले ख्याल ख़यालात का अमल बोलने की जांच के दौरान शामिल है। तबादले ख्याल ख़यालात क्या होता है, जैसे कि एक कोई चीज़ है उसमें कोई टॉपिक है उससे रिलेटेड सबके मत लेना, सबके विचार उसके ऊपर सुनना, यानी कि इनका विचार कुछ और होगा, बी का विचार कुछ और होगा, सी का विचार कुछ होगा, तो सभी के ख्यालात उस टॉपिक से रिलेटेड दूसरों के ख्यालात को लेना ही तबादले ख्यालात कहलाता है। पहला ऑप्शन दिया है किसी स्कूल या उसके माहौल को गैर रस्मी तौर पर बयान करना। सेकंड है दूसरों के साथ टेलीफोन पर गुफ्तगू करना। थर्ड ऑप्शन दिया है दो या ज़्यादा चीज़ें मकामात वाक़यात के बाहमी ताल्लुक़ को जांचने वाले के सामने वाज़ेह करना, या फिर फोर्थ ऑप्शन दिया है मतलब को समझ समझाना समझाने के लिए बारी बारी बोलना और दूसरों को मौका देना, जो कि करेक्ट है। तबादले ख्यालात का यही मतलब होता है कि कोई भी टॉपिक है उससे रिलेटेड सबके मत हासिल करना, सबके विचार लेना। तो यहाँ पे यही लिखा गया है ऑप्शन फोर, मतलब को समझाने के लिए बारी बारी बोलना और दूसरों को मौका देना, यानी कि यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा option four. Question number nine है लिखने में रिट्राइवल स्किल महारतें हैं। पहला ऑप्शन दिया है डायग्राम बनाना और तलखीस करना, तलखीस करना यानी कि समरी, तलखीस मतलब समरी, समरी करना। सेकंड है हवाले को इस्तेमाल करने की सलाहियतें, या फिर थर्ड है पढ़ने और सुनने के वक्त मालूमात इकट्ठा करना, या फिर फोर्थ है नोट्स बनाना और नोट्स लेना। तो यहाँ पे लिखने में रिट्राइवल स्किल की बात करी जा रही है, इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन फोर्थ है वो करेक्ट है, नोट्स बनाना और नोट्स लेना। अगला क्वेश्चन है चॉम्स्की की गहरी साख्तों का मतलब है कि एक, आपने चॉम्स्की का नाम भाषा के भाषा से रिलेटेड चीज़ों में ज़रूर सुना होगा। पहला इसमें है, पहला ऑप्शन है मुंतकिल होने वाली ग्रामर के ज़रिए मुतक़ाबली लिसानियात की दिलचस्पी बढ़ाना। सेकेंड है उर्दू ज़बान में दुनिया में आम उर्दू ज़बान दुनिया में आम तौर पर पसंद की जाने वाली ज़बान है। थर्ड ऑप्शन है तमाम ज़बानों की ग्रामर एक है, उनकी अंदरूनी साख्त एक है और वो ज़ाहिरी तौर पर अलग अलग नज़र आती हैं। फोर्थ है ग्रामर के उसूल सीखने के लिए गहरा मुताला। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन थ्री, तमाम ज़बानों की ग्रामर एक है, उनकी अंदर अंदरूनी साख्त एक है। यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन दिया है वो करेक्ट दिया है। क्वेश्चन नंबर टेन है, बॉटम अप मॉडल निसाब है जिसमें पहला है निसाब तलबा को निसाबी सरगर्मी को इंतखाब करने की आज़ादी देता है और ख़ुद करने के अमल को बढ़ावा देता है, या फिर सेकेंड है आमोजिश का अमल कैरियर को अच्छा बनाने में मदद करता है, या फिर थर्ड है ज़रूरत की बुनियाद पर फासला जाती तालीम तालिब इल्मों पर असर डालती है, या फिर फोर्थ है यहाँ पे सॉफ्टवेयर पर मबनी निसाब की आमोजिश तलबा के लिए आसान हो जाती है। तो यहाँ पे बॉटम अप जो मॉडल है वो निसाब में, वो जो यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया है बॉटम अप मॉडल निसाब है जिसमें क्या होता है तलबा को निसाबी सरगर्मी को इंतखाब करने की आज़ादी दी जाती है और उनको ख़ुद करके अमल, उनको ख़ुद करके करने के अमल को बढ़ावा दिया जाता है, यानी कि वो खुद करके कुछ चीज़ सीखे इसको बढ़ावा दिया जाता है। यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो करेक्ट है।